हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं Calendar का पार्ट नंबर तीन। अभी तक हमने Calendar पर दो पार्ट किए हैं, ठीक है। जो आज का पार्ट है उसमें हम जो थ्योरेटिकल पार्ट है उसको कंप्लीट कर देंगे और इसके अलावा जो इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं उसको भी डिस्कस करेंगे। जो कल हमारी क्लास होगी उसमें हम Calendar के ऊपर जितने भी टाइप के क्वेश्चंस होंगे सभी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। कल हमने लास्ट में क्या सीखा था? हमने लास्ट में सीखा था repetition of same calendar in century, ठीक है। हमने क्या सीखा था कि एवरी 400 इयर्स में जो Calendar है ना वो रिपीट हो जाता है। ये यहां पर सेंचुरी की बात हो रही है, ठीक है, शताब्दी की बात हुई है कि 400 साल में जो Calendar है वो रिपीट करता है खुद को, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं फोर सेंचुरी में जो रिपीटेशन है Calendar का वो होता है। ओके, फॉर एग्जाम्पल मान लो हम आज की डेट लेते हैं, आज है डेट 8 जुलाई 2021। ओके, तो आज है, आज कौन सा डे है? थर्सडे है, ठीक है, आज डे है थर्सडे। तो कब, यानी कि 400 साल के बाद, 400 साल के बाद सेम 8 जुलाई कब, 2421, ठीक है, 8 जुलाई 2421 को कौन सा डे होगा? थर्सडे होगा, ठीक है। कौन सा डे होगा? सेम डे होगा, थर्सडे। समझ में आई बात? इससे आगे फिर हम चलेंगे प्लस 400 ईयर्स, तो इस तरीके से हम बता सकते हैं। ये हमने बात की थी सेंचुरी के लिए, ठीक है। अब इससे आगे हम करते हैं ईयर्स के लिए। ईयर्स के लिए ध्यान से आप लोगों को समझते हुए चलना है, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं, ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर से काफी बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। यहां पर है repetition of same calendar in years. अभी पिछली बार हमने किस, किसका किया था? Repetition of same calendar in century. यहां पर हमने किया था सेंचुरी के लिए, ओके। अब हम करने वाले हैं ईयर्स के लिए, ठीक है। इसमें दो टाइप हैं, पहली है कंप्लीट रिपीट, ठीक है, यानी कि फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर, ठीक है, और दूसरा है पार्शियली रिपीट, यानी कि फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक, ठीक है। इसमें हमारे पास दो टाइप है, ऑर्डिनरी ईयर से ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर से लीप ईयर। ये किसके लिए है? कंप्लीट रिपीट के लिए, ठीक है। दूसरा है पार्शियली रिपीट, इसमें क्या है? ऑर्डिनरी ईयर से लीप ईयर और लीप ईयर से ऑर्डिनरी ईयर। इनमें डिफरेंस क्या है वो मैं आपको समझाने वाला हूं, ठीक है। क्वेश्चन से समझते हैं, आपको अच्छे से समझ में आएगा। ओके, मान लो हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है यहां पर कि वर्ष 2015 में, यानी कि 2015 ईयर में जो Calendar है ना, जो 2015 का जो Calendar है वो आगे कौन से ईयर में समान अवस्था में आएगा, ठीक है, यानी कि सेम आएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो सबसे पहले तो हम इसकी बात करते हैं, किसकी, कंप्लीट रिपीट की, ठीक है। जब भी हमारी बात होगी कंप्लीट रिपीट के लिए तो जो यहाँ पर ईयर होगी उसको हम 4 से डिवाइड करके देखते हैं, ठीक है, कि, कि कितने ओड डेज हैं, यानी कि रिमाइंडर कितना बचता है। समझ में आई बात? 4 से हम डिवाइड करके देखते हैं। अब यहाँ पर जब हम 4 से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास रिमाइंडर बचता है, एक हमारे पास 0 बच सकता है, 1 भी बच सकता है, 2 भी बच सकता है और 3 भी बच सकता है। ये हमारे पास रिमाइंडर बचते हैं। अब ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ना, ये आपको याद करना है, ठीक है। ये चीजें यहाँ पर ऐड होंगी बार बार में, ठीक है, इनका यूज होगा। जब भी हमारे पास 0 रिमाइंडर बचेगा और यहाँ पर रिपीटेशन की बात होगी तो हम उस ईयर में कितना ऐड कर देंगे, 28 ऐड कर देंगे, ठीक है। जब हमारे पास रिमाइंडर 1 होगा तब हमें कितना ऐड करना पड़ेगा, तब हमें उसमें ऐड करना पड़ेगा 6, ठीक है। जब 2 की बात होगी तो 2 के लिए हमें ऐड करना पड़ेगा 11 और जब 3 की बात होगी तो हमें ऐड करना पड़ेगा 11, ठीक है। बस इतनी बात आपको याद रखनी है। 0 के लिए हमें कितना ऐड करना है, 28 करना है, 1 के लिए ऐड करना है 6, 2 के लिए करना है 11 और 3 के लिए हमें करना है 11। ओके, अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन था हमारे पास 2015 में जो Calendar है वो आगे कब अपने आप को रिपीट करेगा, ठीक है। अब सेंचुरी की बात नहीं हो रही है, अब ईयर्स की बात हो रही है, ठीक है। तो पहला काम क्या है, हमें डिवाइड करना है किसके साथ, 4 के साथ। यहां पर जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो रिमाइंडर है वो कितना बचेगा, 3 बचेगा। रिमाइंडर है वो कितना बचेगा, 3 बचेगा। और अभी मैंने बचा, बताया कि जब रिमाइंडर हमारे पास 3 बचेगा, ये सभी क्या है, रिमाइंडर्स हैं, ठीक है, और ये हमें करने हैं ऐड। जब हमारे पास रिमाइंडर 3 बचेगा तो हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, 11 ऐड करना पड़ेगा। तो हमें ऐड कर देना है 2015 में कितना, 11, यानी कि 6220। यानी कि हम कह सकते हैं 2015 में जो Calendar होगा सेम Calendar होगा कब, 2026 में, ठीक है। जैसा Calendar 2015 में होगा सेम Calendar 2026 में हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन हो गया, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो एक क्वेश्चन है हमारे पास 5 मार्च 2006 को, 5 मार्च 2006 को क्या है, मंडे है, ठीक है। 5 मार्च 2006 को है मंडे, ठीक है। तो बताओ कौन से 5 मार्च को फिर से मंडे होगा?
कौन से 5 मार्च को फिर से मंडे होगा? हमें ईयर निकालना है कि अगला ईयर कब होगा जब 5 मार्च को मंडे होगा। तो इसके लिए सेम हम क्या करेंगे, सेम हमें करना है, डिवाइड कर देना है किससे, 4 से। जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमारे पास क्या आएगा, रिमाइंडर आ गया हमारे पास 2। और 2 के लिए मैंने बताया था कि 2 जब हमारे पास रिमाइंडर होगा तो फिर से हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, हमें उसमें ऐड करना पड़ेगा 11, यानी कि 2006 में फिर से हमने क्या ऐड कर दिया, 11 ऐड कर दिया। तो यहाँ पर क्या आ गया, 2017 आ गया। यानी कि हम कह सकते हैं कि 5 मार्च 2017 को क्या होगा, मंडे होगा। ठीक है, यहाँ पर दिया था 5 मार्च 2006 को मंडे है, तो बताओ 5 मार्च को कौन से ईयर में फिर से मंडे होगा अगले साल, अगली बार। ठीक है, तो अगली बार 2017 में 5 मार्च को क्या होगा, मंडे होगा। तो हम बता सकते हैं। ठीक है, सिर्फ आप लोगों को ये बातें ध्यान रखनी है। कौन सी, 0 के लिए हमें ऐड करना है 28, 1 के लिए लेना है 6, 2 के लिए 11 और 3 के लिए फिर से हमें क्या करना है, 11 उसमें ऐड कर देना है। ठीक है, ये तो बात थी किसके लिए, कंप्लीट रिपीट के लिए। ठीक है, कंप्लीट रिपीट के लिए। अब हम बात करने वाले हैं पार्शियली रिपीट के लिए। पार्शियली रिपीट, अब पार्शियली रिपीट क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, अब बताओ, मैं एक क्वेश्चन यहां पर फिर से ले रहा हूं कि 5 फरवरी, ठीक है, 5 फरवरी 2006 को मंडे था। ठीक है, 5 फरवरी 2006 को मंडे था, तो बताओ 5 फरवरी, कौन सी 5 फरवरी को फिर से मंडे होगा? ठीक है, तो बताओ कौन सी 5 फरवरी को दोबारा मंडे होगा। मैं ऑप्शन दे रहा हूं आपको। ऑप्शन ए है 2012, बी है 2017, सी है 2034 और डी है 2011। ठीक है, अब इन क्वेश्चंस को देखो ध्यान से, ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन, इसमें है 5 मार्च 2006 और इसमें है 5 फरवरी 2006। ठीक है, यहाँ पर भी मंडे है और यहाँ पर भी मंडे है। यहाँ पर बोला गया था कि 5 मार्च, कौन से 5 मार्च को मंडे होगा आगे, और यहाँ पर पूछा गया है कौन सी 5 फरवरी को मंडे होगा आगे। तो इन दोनों क्वेश्चंस में डिफरेंस क्या है, जो मैं डिफरेंस बताने वाला हूं ना, उसको आप लोगों को यहां से ध्यान से समझना है। जो partially difference, sorry partially repeat होगा वो हमें देखना है 1 जनवरी से 28 फरवरी के लिए। यानी कि हम कह सकते हैं जब भी हमारे पास बात हो जनवरी और फरवरी की, जब भी हमारे पास बात होगी किसकी, जनवरी और फरवरी की, जनवरी फरवरी के अलावा जो भी हो हमारे पास होगा, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, सभी के लिए हम कौन सा मेथड यूज करेंगे? जो अभी तक हमने किया है, चार से डिवाइड करना है, जो रिमाइंडर आएगा उस रिमाइंडर का जितना कोड है वो उसमें ऐड कर देंगे, वो डेट आ जाएगी, ठीक है। लेकिन जनवरी और फरवरी के लिए हमें अलग से देखना पड़ेगा। क्यों देखना पड़ेगा? क्योंकि जनवरी और सॉरी जो फरवरी है उसमें लीप ईयर जब होगा ना तो अब उसमें 29 होगी, होगी ना, इसलिए हमें उसको चेक करना पड़ेगा। उसको चेक हम कैसे करेंगे? तो चेक करने का मेथड है चेक। चेक हमें करना पड़ेगा कैसे? देखो यहां पर हमारे पास ईयर है कितनी, 2006, ठीक है। 2006 जो है वो क्या है? वो एक ऑर्डिनरी ईयर है, सभी को पता है ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर का डिफरेंस। 2006 है वो एक ऑर्डिनरी ईयर है, तो इसमें ऑड डे की संख्या कितनी होगी? वन। हमने सीखा था पिछली वीडियो में कि जो ऑड डे होगा कितना होगा? वन होगा। ऑर्डिनरी ईयर में जो ऑड डेज होते हैं वो वन होते हैं। उसके बाद आती है 2007। 2007 भी क्या है? एक ऑर्डिनरी ईयर है, ठीक है। इसमें भी ऑड डेज कितने होंगे? वन होंगे। उसके बाद आती है 2008। अब 2000 जो 8 है वो क्या है? वो एक लीप ईयर है। और लीप ईयर में हमें पता है कि जो ऑड डेज होते हैं ना वो कितने होते हैं? टू होते हैं, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियो ध्यान से देखी होंगी तो आपको समझ में आ रही होगी कि हम ये वन और टू क्यों लिख रहे हैं, ठीक है। ये क्या है? ऑड डेज हैं। ओके, अब हम चलते हैं आगे 2009 की तरफ। ये फिर से क्या है? ये फिर से एक ऑर्डिनरी ईयर है, तो ऑड डेज की संख्या इसमें फिर से क्या होगी? वन होगी। उसके बाद आता है 2010, ये भी क्या है? ये भी एक ऑर्डिनरी ईयर है, इसमें भी जो ऑड डेज होंगे वो होंगे वन। उसके बाद आता है 2011, ये भी क्या है? ये भी एक ऑर्डिनरी ईयर है और इसमें भी जो ऑड डेज होंगे वो क्या होंगे? वन होंगे, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर अगर हम काउंट करें थ्री टू फाइव और टू सेवन, टोटल कितने हो गए? सेवन हो गए। टोटल कितने हो गए? सेवन ऑड डेज हो गए, ठीक है। टोटल कितने हो गए? सेवन ऑड डेज हो गए। जब हमारे पास सात का मल्टीपल हो या सम, यहां पर जब ऑड डेज सात आ जाएंगे तो उसके बाद वाला जो वर्ष होगा ना वो उसके समान अवस्था में होगा। यानी कि अब हम क्या बोलेंगे, जो 2012 है ना, ये यहां पर 2011 आ गया। अब 2011 से जस्ट अगला साल कौन सा है? 2012। तो हम क्या बोलेंगे, 5 फरवरी 2012 को क्या होगा, मंडे होगा। ठीक है, यहाँ से हम 2017 भी बता सकते हैं, 2017 को भी मंडे ही होगा। ठीक है, लेकिन हमें इससे पहले पूछा गया है कि 5 फरवरी 2006 को जो अगला आएगा ना वो बताना है, तो 2017 से पहले 2012 और 2011 भी है, तो हमें इनको भी चेक कर लेना है यहाँ पर। ठीक है, 2017 तो बाद में आएगा, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि 2012। ओके, तो 5 फरवरी 2012 को भी क्या आएगा? मंडे आएगा। मैं इसको एक बार फिर से बता रहा हूं आपको, ठीक है, इस क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से बता रहा हूं कि यहां पर हमने क्या किया है। हमें जब भी पार्शियली रिपीट को चेक करना होगा तो हम क्या करेंगे, जो ओड डेज हैं उनको हम काउंट करेंगे। हमें चलना है सेवन तक, जब भी जहां पर भी सेवन बन जाएगा ना, जिस ईयर में सेवन बना है उससे जस्ट जो नेक्स्ट ईयर होगा वो क्या होगा, वो उसके बिल्कुल सेम होगा। समझ में आई बात? क्वेश्चन क्या था मैं फिर से बता रहा हूं। यहां पर पूछा गया था 5 फरवरी 2006 को मंडे है, तो 5 फरवरी को कब होगा मंडे आने वाली ईयर में? ठीक है, जो भी आगे ईयर आएगी उसमें कौन सी ईयर में 5 फरवरी को मंडे होगा, हमें वो ईयर निकालनी है। ठीक है, एक 2017 तो है ही है, 2017 को तो जरूर होगा मंडे, क्योंकि हमने वो चेक किया था 4 से डिवाइड करके पिछले क्वेश्चन में, वहां पर मार्च था। ठीक है, लेकिन यहां पर पार्शियली रिपीट भी हो रहा है। जब भी यहां पर जनवरी और फरवरी की बात होगी तो हमें सबसे पहले क्या चेक करना है, पार्शियली जो रिपीटेशन है उसको चेक कर लेना है। चेक करने का तरीका मैंने बताया, चेक करने का तरीका मैंने बताया कि यहां पर देखो 2006 था, मैंने यहां पर 2006 को लिया। 2006 पता है हमें कि एक ऑर्डिनरी ईयर है। ठीक है, जब ऑर्डिनरी ईयर की बात हुई है तो हमें पता है कि एक ऑर्डिनरी ईयर में ऑड डेज की संख्या कितनी होती है, एक होती है। उसके बाद हम चले 2007 तक। 2007 भी क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है और इसमें भी ऑड डेज की संख्या कितनी है, 1 है। उसके बाद आता है 2008। 2008 है वो एक लीप ईयर है। लीप ईयर में जो ऑड डेज होते हैं वो कितने हैं, होते हैं, 2 होते हैं। देखो मैंने क्या बताया था, ऑड डेज निकालने, जब ऑर्डिनरी ईयर है 365 होंगे तो इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, 1 करेंगे। और लीप ईयर में होते हैं 366, जब हम इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से रिमाइंडर कितना बचेगा, 2। तो यहाँ से ये ऑड डेज आए हैं। समझ में आ रही है बात? यह हमने कल पिछली वीडियो में किया था। ओके, अब यहाँ पर इससे आगे आता है फिर से 2009, ठीक है, ये क्या है, ये फिर से एक ऑर्डिनरी ईयर है। अब ऑर्डिनरी ईयर है तो इसमें ऑड डेज की संख्या कितनी होगी, वन होगी। उसके बाद हम चलते हैं 2010, कहां तक चलना है हमें, वहां तक चलना है जब ये ऑड डेज की जो सम है ना, ऑड डेज का सम वो सेवन बन जाए, ठीक है, उस तक हमें चलना है। अब 2010 तक चले, 2010 भी क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है, इसका भी क्या होगा, वन ऑड डे होगा। और उसके बाद आता है 2011, 2011 भी एक ऑर्डिनरी ईयर है, तो इसमें भी जो ऑड डेज हैं वो कितने होंगे, वन होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर 2011 तक जब हम आए तो हमने इनको काउंट किया, कितना बन गया, सेवन, थ्री और टू फाइव और दो सात, ठीक है, ये बन गए हमारे पास सेवन ऑड डेज, ठीक है। जब भी हम पार्शली रिपीट को चेक करेंगे जनवरी और फरवरी के लिए, हमें यहाँ पर देख लेना है कि यहाँ पर जनवरी और फरवरी तो नहीं है। अगर जनवरी और फरवरी है तो हमें ये वाला मेथड यूज करना पड़ेगा। अगर जनवरी फरवरी के अलावा जो भी है तो हमें पिछला वाला मेथड यूज करना पड़ेगा, जिसमें हम क्या करते थे, फोर से डिवाइड करते थे और जो, जो भी रिमाइंडर आता था उसका जो कोड था वो उसमें ऐड कर देते थे, ठीक है। समझ में आई बात, इन दोनों में डिफरेंस समझ में आया। अब जब हमने देखा यहाँ पर फरवरी है तो हमने ये वाला चेक किया मेथड। अब यहाँ पर आ गए हैं सात, जब भी यहाँ पर सात बन जाएगा ना, जिस साल में ये सात बनेगा उससे अगला साल क्या होगा, इसका सेम होगा। यानी कि हम कहेंगे कि 2012 में है ना, 2012 में 5 फरवरी को क्या होगा, मंडे होगा, ठीक है। लेकिन यहां पर फिर से एक डाउट है, 2006 तो था हमारे पास ऑर्डिनरी ईयर और 2012 है हमारे पास लीप ईयर। तो आप कहोगे सर ये सेम कैसे हो सकते हैं, Calendar तो सेम नहीं होगा, नहीं होगा, लेकिन सेम कहां तक होगा ये, ये सेम होगा फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक। लेकिन जब हम ये सेम होगा Calendar 2006 का Calendar और 2012 का Calendar फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक तो सेम होगा, लेकिन आगे डिफरेंस हो जाएगा। आगे डिफरेंस क्यों हो जाएगा, क्योंकि 2006 में तो 28 होंगे फरवरी में और 2012 में कितने होंगे, 29 होंगे। वहां से Calendar में डिफरेंस शुरू हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमें कहां तक निकालना था, 5 फरवरी तक। तो 5 फरवरी तक तो जो Calendar है वो बिल्कुल सेम रहेगा, 28 फरवरी तक सेम है, 5 फरवरी पहले आ लिया है, ठीक है। इसलिए हम इस तरीके से इसको चेक करेंगे। समझ में आई बात, सभी को समझ में आई? ठीक है। जो मैंने यहाँ पर बताया वो अगर आप लोगों को फिर भी डाउट है तो एक बार फिर से इसको वीडियो को रिवर्स करके आप देख सकते हो, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है, हमें सम कहाँ तक करना है, सेवन तक करना है। जिस भी ईयर में सम सेवन हो जाएगा उससे अगला जो ईयर होगा वो क्या होगा, वो उसके बिल्कुल बराबर होगा, ठीक है। जनवरी और फरवरी के लिए होगा सिर्फ ये, जनवरी और फरवरी के लिए हमें इस तरीके से चेक करना है।
बाकी मार्च, अप्रैल और जो भी आगे हैं उन सभी के लिए मैंने बताया था कि फोर से डिवाइड करेंगे ईयर को, फोर से ईयर को डिवाइड करेंगे, जो भी रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर का मैंने कोड बताया था कि जीरो रिमाइंडर आएगा तो 28 ऐड कर देंगे, वन आएगा तो सिक्स ऐड कर देंगे, टू आएगा तो इलेवन ऐड कर देंगे और थ्री आएगा तो फिर से इलेवन ऐड कर देंगे। किसमें? जो हमारे पास ईयर है। ठीक है, ओके, समझ में आया सभी को? ठीक है, ओके। अब हम चलते हैं आगे। मान लो एक दो एग्जांपल और ले लेते हैं, ठीक है, चलो एक दो एग्जांपल हम और ले लेते हैं। मान लो हमारे पास क्वेश्चन है 2008 वर्ष के बाद आगे कब Calendar समान अवस्था में आएगा, यानी कि अपने आप को रिपीट करेगा। 2008 के बाद कब होगा रिपीट? तो जब यहाँ पर हमें डेट वगैरह कुछ भी फिक्स नहीं दे रखा है तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे डायरेक्ट फोर से डिवाइड। यहाँ पर रिमाइंडर कितना आ गया, यहाँ पर रिमाइंडर है हमारे पास जीरो, ठीक है। और जब हमने सीखा था रिमाइंडर हमारे पास जीरो होगा तो हम उसमें कितना ऐड करेंगे, 28 ऐड कर देंगे। तो 2008 में हम ऐड कर देंगे कितना, 28, कितना आ गया 2036, यानी कि जो 2008 में जो Calendar होगा वो 2036 में अपने आप को रिपीट करेगा, ठीक है। ये हम ईयर्स की बात कर रहे हैं, कल हमने सेंचुरी की बात की थी, आज हम बात कर रहे हैं ईयर्स की, ठीक है। इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन मिलते हैं, ओके, ठीक है, ओके। और क्वेश्चंस ले लेते हैं, और क्वेश्चन लेते हैं। मान लो, मान लो यही क्वेश्चन है कि 2008 वाला, यहां पर हमने एक तो वो कंप्लीट किया था, अब हम इसी में पार्शियली वाला चेक करके देखते हैं एक बार कि यहां पर पार्शियली रिपीट क्या होगा, ठीक है। पार्शियली, पार्शियली रिपीट के लिए मैंने क्या बताया था, पार्शियली रिपीट होता है फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक, ठीक है, फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक। यहां पर है हमारे पास 2008। 2008 क्या है, 2008 एक लीप ईयर है, तो लीप ईयर है तो यहां पर ओड डेज की संख्या क्या आएगी, ओड डेज की संख्या आ गई टू। उसके बाद हम चलते हैं 2009 तक। 2009 में है ओड डेज की संख्या वन, उसके बाद है 2010, इसमें भी वन, उसके बाद है 2011, इसमें भी वन, ठीक है, उसके बाद है 2012, इसमें होंगे टू, ठीक है, क्योंकि 2000 क्या है, फिर से एक लीप ईयर है, और ये क्या है, ये ऑर्डिनरी ईयर्स है, ठीक है।
अगर इनको हम काउंट करते हैं यहाँ पर तो कितना बन गया? सेवन बन गया। टू और टू फोर, फोर और थ्री सेवन, ठीक है, यानी कि ओड डेज कितने आ गए? सेवन आ गए। कौन से ईयर में आए हैं? 2012 में आए हैं, यानी कि फिर 2013 में ये अपने आप को क्या करेगा? पार्शियली रिपीट करेगा, यानी कि फर्स्ट जनवरी से ट्वेंटी एट फरवरी तक 2008 और 2013 का जो Calendar है वो बिल्कुल सेम रहेगा। ठीक है, फर्स्ट जनवरी से 28 फरवरी तक जो Calendar है 2008 और 2013 का वो क्या होगा? वो बिल्कुल सेम होगा। ठीक है, ये तो हो गई थी पार्शियली रिपीट। और कंप्लीट रिपीट मैंने बताया था, कंप्लीट रिपीट के लिए हमने क्या किया था? कंप्लीट रिपीट के लिए हमने डिवाइड किया था फोर से। यहां पर रिमाइंडर आया था जीरो, जीरो के लिए मैंने बताया था कितना ऐड करेंगे, 28 ऐड करेंगे, और 2008 में हमने ऐड कर दिया था 28, तो यहां पर आ गया था 2036, यानी कि 2013 में तो पार्शियली रिपीट हुआ है और 2036 में हुआ है कंप्लीट रिपीट। ओके, अब डिफरेंस आसानी से समझ में आ गया आपको। ठीक है, समझ में आया सभी को? ओके, अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। ठीक है, यहां पर हमारा जो थ्योरेटिकल टाइप था, थ्योरी जो थी वो यहां पर कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, अब हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। एक और यहां पर आप लोगों को समझाना है क्वेश्चन, मैं उसको क्वेश्चन से ही समझा देता हूं। ठीक है, मान लो हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, बताओ 15 मार्च 1925 को, बताओ 15 मार्च 1925 को कौन सा डे होगा, ये हमें बताना है। ठीक है, क्या बताना है? 15 मार्च 1925 को कौन सा डे होगा। अब यहां पर हम देखते हैं 15 मार्च 1925, यानी कि जो 1925 है ना वो अभी कंप्लीट नहीं, नहीं हुआ है, यानी कि 1925वां साल तो अभी चल रहा है, 1924 कंप्लीट हो चुके हैं, 1924 तो कंप्लीट हो चुके हैं और जो 1925वां है वो चल रहा है, यही बात है। तो हम इनको कैसे करते हैं, यहां पर है हमारे पास 1924, ठीक है, जो भी यहां पर कंप्लीट हो जाते हैं ना, जो कंप्लीट ईयर है उनके हमें क्या काउंट करने हैं, ओड डेज काउंट करने हैं। ठीक है, क्या करने हैं, ओड डेज हमें काउंट करने हैं किसके, जो ईयर यहां पर कंप्लीट हो चुके हैं। ईयर यहां पर कंप्लीट हो चुके हैं 1924। अब 1924 के लिए हमने क्या सीखा था, हम इनको टुकड़ों में तोड़ते हैं। कैसे तोड़ते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 1900 और इसको हम लिख सकते हैं 24, लिख सकते हैं। अब जो 1900 है ये तो क्या हो गई, शताब्दी हो गई, यानी कि सेंचुरी हो गई। सेंचुरी को जब हम ओड डेज काउंट करते थे तो हम क्या करते थे, हम डिवाइड करते थे किससे? 400 से। तो यहाँ पर जो रिमाइंडर है वो कितना बचा? 300 बचा। जब हम 400 से डिवाइड करेंगे 1900 को तो कितना आएगा? रिमाइंडर हमारे पास बच गया 300। ओके, और इनको हम जब काउंट करते थे तो हम कैसे करते थे? 4 से डिवाइड, ठीक है। यानी कि यहां पर कितना आ गया बताओ? सॉरी, यहां पर 24 तो है ही, यहां पर 24 तो है ही, ठीक है। अब देखो 300 के लिए हमने क्या बताया था? 300 के लिए, 300 के लिए हमने सीखा था ओड डेज की संख्या कितनी होगी? 1 होगी। फिर से बता देता हूं, 100 के लिए हमने निकाला था 5, 200 के लिए निकाला था हमने 3, 300 के लिए निकाला था 1 और 400 के लिए निकाला था 0। यानी कि मल्टीपल ऑफ 400 के लिए हम बताते थे ये क्या है? ओड डेज की संख्या, ये सेंचुरी है, ठीक है। जब 100 होता था हमारे पास तो 5 आता था ओड डेज, 200 के लिए 3 था, 300 के लिए 1 था और 400 के लिए 0 था। ये हमने पिछली क्लास में किया था, ये सभी को पता है। तो जब रिमाइंडर हमारे पास 300 है तो ओड डेज की संख्या कितनी आ गई? ओड डेज की संख्या आ गई 1। अब यहां पर है हमारे पास 24, ठीक है, हमारे पास है 24 ईयर। अब देखो 24 ईयर है, प्रत्येक ईयर, अब देखो 24 ईयर है ना, इसमें कुछ तो होंगे लीप ईयर और कुछ होंगे इसमें ऑर्डिनरी ईयर। सभी को पता है इसमें कुछ लीप ईयर है और कुछ ऑर्डिनरी ईयर है। अब ऑर्डिनरी ईयर में कितने होते थे? ऑर्डिनरी ईयर में ऑड डेज होते थे 1 और लीप ईयर में ऑड डेज होते थे 2। अब हमें निकालने हैं लीप ईयर। लीप ईयर हम यहां से डायरेक्ट निकाल सकते हैं। 24 को हम डिवाइड करेंगे किससे? 4 से। तो हमारे पास जो लीप ईयर है वो कितने आ गए? 6 आ गए, ठीक है। तो ऑड डेज की संख्या कितनी हो जाएगी? मल्टीप्लाई हम कर देंगे 2 से, तो ये आ गए 12 और यहाँ पर है 1, और यहाँ पर जो ऑड ऑर्डिनरी ईयर्स बचे हैं वो कितने बचे? 24 से 6 हम घटा देंगे, कितना बचा? 18 बचा। तो 12 और 18 कितना हो गया? 30 हो गया। यानी कि 24 ईयर्स में हमारे पास ऑड डेज की संख्या कितनी आ गई? 30 आ गई, ठीक है। कितनी आ गई? 30 आ गई। या फिर हम इसको एक तरीके से और काउंट कर सकते थे, ठीक है, इतना लंबा हमें करने की जरूरत नहीं है। हम कैसे काउंट करेंगे? देखो हम इसको काउंट करेंगे, 24 तो है ही है, 24 तो ईयर है। अब यहाँ पर हमने निकाला जो लीप ईयर कितने हैं, लीप ईयर हमने 24 को डिवाइड कर दिया 4 से, कितने आ गए? 6 आ गए। अब 24 में हमें सिर्फ 6 ऐड कर देना है, 30 आ गया। तो 30 क्या आ गए? ओड डेज आ गए, ठीक है। उतना लंबा हमें करने की जरूरत नहीं थी, हमने निकाल दिया यहाँ से ओड डेज की संख्या आ गई 30। तो यहाँ पर टोटल कितना बन गया? टोटल हमारे पास बन गया 31।
ठीक है, ये तो आ गया जो कंप्लीट ईयर था 1924 तक। 1924 तक हमारे पास आ गए ओड डेज की संख्या। ओके, अब हम जो रनिंग वाले हैं, ठीक है, जो रनिंग में ओड डेज है कौन सा, 15 मार्च, ठीक है, एक तो हो गया 15 मार्च। अब चलते हैं जनवरी, उसके बाद फरवरी और उसके बाद है मार्च। ठीक है, जनवरी, फरवरी और मार्च। जनवरी में हमें पता है कितने ओड डेज होते हैं, 3 होते हैं। फरवरी में है देखो 1925, 1925 क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है। ऑर्डिनरी ईयर में हमें पता है फरवरी में कितने होंगे, 0 होंगे। ये सभी हमने कल किए थे, ठीक है। आप लोग, आप लोग अगर डाउट में हो कि ये कहाँ से कर रहे हैं सर, तो हमने ये सभी चीज़ें पिछली वीडियो में सीखी थी, ठीक है। अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ये क्लास समझ में नहीं आएगी। पिछली दो वीडियोज आप लोगों को जरूर देखनी है। ओके, अब जनवरी के लिए हमने किया 3, फरवरी के लिए ओड डे 0, मार्च के लिए फिर से कितना आ गया, 3 आ गया, ठीक है। मार्च के लिए कितना आ गया, 3 आ गया, और 15 तो है ही, सॉरी मार्च के लिए, मार्च कहां तक है, 15 तक है, तो हम यहां पर 15 लिख लेते हैं। कंप्लीट नहीं हुआ है ना, मार्च कंप्लीट नहीं हुआ है, मार्च कहां तक है, 15 तक है, तो 15 हमने यहां पर लिख लिया। तो टोटल हो गया यहां पर 18, यहां से आ गया 18 और यहां से आ गया 31, तो 18 और 31 इन दोनों को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। कितना आ गया, 49 आ गया। अब इस 49 को हमें डिवाइड कर देना है किससे, 7 से, तो ये कंप्लीट जा रहा है। रिमाइंडर कितना बचा, रिमाइंडर हमारे पास बचा है 0। जब हमें डे निकालना हो तो रिमाइंडर 0 का मतलब, 0 का मैंने डे के लिए बताया था संडे, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि 15 मार्च 1925 को कौन सा डे होगा, संडे होगा, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं, 15 मार्च 1925 को कौन सा डे होगा, संडे होगा। अब इतना लंबा प्रोसेस आप लोगों को लग रहा है ये, लेकिन बिल्कुल इजी है ये। कैसे है, अगर ये मेथड आपको समझ में आ गया तो इसको डायरेक्ट हम कैसे करेंगे मैं बताता हूं, ठीक है। हमारे पास क्वेश्चन क्या था, हमारे पास क्वेश्चन था 15 मार्च 1925 को कौन सा डे होगा। तो सबसे पहले आपको काम क्या है, 1925 को आप लोगों को तोड़ लेना है, 1900 प्लस में 24, ठीक है। 25 तो कंप्लीट हुआ नहीं है। 1900 के लिए हमें डायरेक्ट निकालना है, ठीक है। जब सेंचुरी के लिए हम काउंट करते थे क्या करते हैं, 400 से डिवाइड, 400 से जब हमने डिवाइड किया तो रिमाइंडर हमारे पास आ गया 300, रिमाइंडर 300 आ गया। 300 का मतलब क्या था, 300 का मतलब था ओड डेज की संख्या कितनी है, 1 है, और इसमें हमने 24 ऐड किया, लेकिन जो 24 ईयर है इसमें कुछ लीप ईयर भी होंगे, ठीक है, कुछ लीप ईयर भी होंगे। लीप ईयर कितने होंगे, 24 को हमने डिवाइड किया 4 से, आ गए 6, 6 ही इसमें हमने काउंट कर दिए, तो यहाँ पर हमने 6 और ऐड कर दिया, यहाँ से आ गए ये 31। इतना काम कंप्लीट हो गया।
जो कंप्लीट ईयर थे उनके लिए निकाल दिया, हमने निकाल दिया था ये 24 के लिए। अब हमारे पास 15 मार्च बचा है, ठीक है, 15 मार्च। तो 15 मार्च के लिए एक जनवरी प्लस फरवरी और प्लस मार्च ऐसे ही चलेंगे। जनवरी के लिए ऑड डेज की संख्या कितनी थी? तीन थी। फरवरी देखते हैं, फरवरी ये है ऑर्डिनरी ईयर। ऑर्डिनरी ईयर में फरवरी में जो ऑड डेज हैं वो जीरो होते हैं, और मार्च यहाँ पर कंप्लीट हुआ नहीं है, मार्च की जो यहाँ पर संख्या है ना वो यहाँ पर काउंट कर देंगे। पंद्रह और तीन अठारह, यहाँ पर हो गए टोटल अठारह। अठारह को इसमें हम ऐड कर देंगे, ये बन गया फोर्टी नाइन। अब फोर्टी नाइन को हमें डिवाइड करना है सेवन से। सेवन से क्यों करना है? क्योंकि हमें डे निकालना है। डे कितने होते हैं? सेवन होते हैं। तो सेवन से हमने जब डिवाइड किया तो रिमाइंडर आ गया हमारे पास जीरो। और जब डे हम निकालते हैं तो जीरो का मतलब क्या होता है? मैंने बताया था जीरो का मतलब होता है संडे, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि 15 मार्च 1925 को कौन सा डे था? संडे था। अब समझ में आया? ठीक है। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं, आगे चलते हैं। मान लो हमसे पूछ लिया गया what day of the week was 15 अगस्त 1947। बताओ 1947 को, 15 अगस्त 1947 को कौन सा डे था? तो हम निकाल सकते हैं इसको। सबसे पहला काम हमारा क्या है, 1900, यहां पर हमने लिख लिया 15 अगस्त 1947। 1947 को हमने काउंट तोड़ दिया 1900 प्लस 46, क्योंकि हमें सिर्फ पहले 1946 तक का करना है, क्योंकि सैंतालीसवां रनिंग में है, रनिंग वाला हमें बाद में देखना है, जो कंप्लीट है उनको हम अलग से कर लेते हैं। 1900, 1900 को हमने डिवाइड किया 400 से, तो रिमाइंडर कितना बचा? रिमाइंडर फिर से 300 बचेगा। 300 रिमाइंडर का मतलब क्या है? वन ओड डे, ठीक है। अब यहां पर है 46, 46 ईयर में कुछ लीप ईयर होंगे। लीप ईयर निकालने के लिए हम क्या करते हैं? 4 से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो एक और यहां पर फिर से एक, यानी कि 11 क्या आ गए? 11 आ गए यहां पर लीप ईयर। तो 46 में हम क्या ऐड कर देंगे? 11 और ऐड कर देंगे, कितना आ गया? 12। तो ये हो गया 8 और 58, कितना आ गया? 58 आ गया, ठीक है। ये तो हमने कर दिया जो कंप्लीट ईयर थे। अब हम कर लेते हैं 15 अगस्त जो रनिंग में है। अब हमें चलना है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त, ठीक है। जनवरी में होते हैं हमारे पास 3 ओड डेज। अब जो 1947 है वो क्या है? एक ऑर्डिनरी ईयर है। ऑर्डिनरी ईयर में फरवरी में कितने होते हैं? 0 होते हैं, ठीक है। अब मार्च में फिर से 3, अप्रैल में कितने होंगे? 2 होंगे, अप्रैल में कितने होंगे? टू होंगे। मई में फिर से तीन होंगे। जून में फिर से टू होंगे। जुलाई में होंगे तीन। और अगस्त यहाँ पर चल रहा है, अगस्त यहाँ पर चल रहा है, तो अगस्त का हम ले लेते हैं फिफ्टीन। इनको हम ऐड कर लेते हैं, पंद्रह और तीन अठारह और दो बीस, तेईस, पच्चीस, अट्ठाईस और तीन इकतीस। ठीक है, कितना आ गया? थर्टी वन आ गया। तो हम इसमें डिवाइड कर देते हैं, सॉरी ऐड कर देते हैं फिफ्टी एट में थर्टी वन, ये आ गया नाइन और पाँच और तीन आठ, एट्टी नाइन बन गया। अब एट्टी नाइन को हम डिवाइड कर देते हैं सेवन से, सेवन एक पे गया और दो पे, ठीक है, कितना बच गया? पाँच बच गया। रिमाइंडर हमारे पास क्या बचा है? पाँच बचा है। और पाँच किसके ऊपर होता है? पाँच होता है फ्राइडे के ऊपर। ठीक है, पाँच किसके ऊपर ऊपर होता है? फ्राइडे के ऊपर होता है। तो हम कह सकते हैं पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा डे था? फ्राइडे था। समझ में आई? यहाँ पर प्रोसेस हमने क्या किया, सबसे पहले हमें इसको तोड़ लेना है शताब्दी में और ईयर में। शताब्दी के लिए हम क्या करते हैं, 400 से डिवाइड कर देते हैं। जो रिमाइंडर होगा उसके लिए मैंने बताया था 300 के लिए वन है, 100 के लिए 5, 200 के लिए 3, ठीक है, 300 के लिए एक, और जब 400 हो या 400 का मल्टीपल हो उसके लिए जब ओड डेज की संख्या हम काउंट करते हैं तो वो होती है जीरो। ठीक है, तो रिमाइंडर यहाँ पर 300 था तो ओड डेज की संख्या यहाँ पर वन हो गई। अब यहाँ पर 46 ईयर थे, इसमें कुछ ऑर्डिनरी ईयर है और कुछ है लीप ईयर। अब ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर है तो उसमें ओड डेज की संख्या निकालनी है। ऑर्डिनरी ईयर में ओड डेज की संख्या होती है वन और लीप ईयर में ओड डेज की संख्या होती है टू। ठीक है, तो 46 तो ये हो गया, और अलग से हमने ये लीप ईयर निकाल लिए, कितने हो गए 11, तो 11 यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया, एक्स्ट्रा आ गया ना, तो ये यहाँ पर काउंट हो गया। जब हमने इनको ऐड किया तो कितना बना, 58 बन गया। ठीक है, ये तो हुआ किसका, जो कंप्लीट ईयर था 1946 तक। लेकिन 15 अगस्त ये क्या है, रनिंग में है, तो 15 अगस्त तक जाना है हमें। हम यहाँ पर मंथ लेके चलेंगे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त। अगर आप लोगों को डायरेक्ट याद नहीं होता है तो आप लोगों को पता होगा जनवरी में होता है थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट को हम जब हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, तीन बचेगा। फरवरी में हमने देखा जो 1947 है ना, वो क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है। ऑर्डिनरी ईयर में हमें पता है कि फरवरी में कितने डे होते हैं, 28 होते हैं। इसलिए जब हम 28 को 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमारे पास क्या बचेगा, जीरो बचेगा। मार्च में फिर से 31 दिन होते हैं तो यहाँ पर फिर से रिमाइंडर क्या बचेगा, तीन बचेगा। इस तरीके से हम जो ओड डेज की संख्या है वो निकाल सकते हैं। अगस्त में यहाँ पर कंप्लीट नहीं हुआ था, अगस्त यहाँ पर कंप्लीट नहीं हुआ था, तो अगस्त का हमने ले लिया 15, 15 अगस्त का था, 15 ले लिया। इन सभी को हमने काउंट किया, कितना आ गया, थर्टी फर्स्ट आ गया।
अब 31 और 58 को हमने काउंट किया, कितना आ गया? 89। अब 89 को हमें, हमने डिवाइड कर दिया किससे? 7 से, तो रिमाइंडर हमारे पास आ गया 5। जब हम डे की बात करते हैं तो 5 का मतलब क्या है? 5 का मतलब है फ्राइडे। 5 किसको डिनोट करता है? फ्राइडे को, ठीक है। इसलिए हम कह सकते हैं कि 15 अगस्त 1947 को क्या था? फ्राइडे था, ठीक है। 0 के लिए मैंने बताया था संडे, 1 के लिए मंडे, 2 के लिए ट्यूसडे, 3 के लिए वेडनेसडे, 4 के लिए थर्सडे और 5 के लिए था फ्राइडे। ओके, समझ में आया ये क्वेश्चन सभी को? ठीक है, आगे चलते हैं। यहां पर है what day was on 8 March 2011। अब ये क्वेश्चन आपको खुद से ट्राई करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको खुद से ट्राई करना है पहले, उसके बाद आपको सॉल्यूशन देखना है। यहां पर दिया गया है 8 मार्च 2011, ठीक है। यहां पर क्या दिया गया है? 8 मार्च 2011। यहां पर हमें क्या करना है? 2010 तक हमें चलना है, जो कंप्लीट ईयर है वहां तक। अब 2000 जो 10 है उसको हम पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। एक तो शताब्दी में यानी कि सेंचुरी में 2000 और 10 है एक्स्ट्रा। अब जो 2000 है इसको हमें किससे डिवाइड करना है? इसको हमें करना है 400 से। अब 400 से जब हम डिवाइड करेंगे इसको तो रिमाइंडर कितना बचेगा? रिमाइंडर यहां पर बचेगा 0। जब 0 रिमाइंडर बचता है तो ओड डेज की संख्या कितनी होती है? 0 होती है। यानी कि 2000 के लिए तो क्या आ गई? 0 आ गई। अब यहां पर है 10 ईयर्स। अब 10 ईयर्स हैं, इसमें कुछ लीप ईयर होंगे, कुछ ऑर्डिनरी ईयर होंगे। तो लीप ईयर निकालने के लिए हम क्या करते हैं? 4 से डिवाइड। तो यहां पर कितना बचा? 2, 2 बचा, 2 से पूरा पूरा गया, सॉरी, ठीक है। तो यहां पर लीप ईयर कितने हैं? 2 है और ऑर्डिनरी है 8। तो यहां पर 10 प्लस 2 हम कर देते हैं, तो 12 यहां पर क्या आ गए? 12 आ गए यहां पर ओड डेज। 12 कितने आ गए? ओड डेज। ये तो हो गई 2010 तक की बात। हमें निकालना है 8 मार्च के लिए। 8 मार्च तक जाने के लिए हम क्या करेंगे? जनवरी, उसके बाद फरवरी और यहां पर मार्च। जनवरी में ओड डेज की संख्या होती है 3। फरवरी को हमने जब देखा 2011 है, एक ऑर्डिनरी ईयर। ऑर्डिनरी ईयर में फरवरी में होते हैं 28, यानी कि हम कह सकते हैं कि यानी कि हम कह सकते हैं कि यहां पर जो ओड डेज की संख्या है वो कितनी है? 0 है, ठीक है। और मार्च में फिर से कितने होंगे? लेकिन यहाँ पर मार्च है, मार्च तो चल रहा है, मार्च का हम ले लेंगे 8। 8 और 3 कितना हो गया? 11 हो गया। तो 11 हम इसमें ऐड कर देंगे, कितना बना? 23 बना। ओके, 23 को हम डिवाइड कर देंगे 7 से। 7 से जब हमने डिवाइड किया तो 21 तक तो गया, लेकिन रिमाइंडर कितना बच गया? रिमाइंडर बच गया 2। अब 2 किसके लिए होता है बताओ? 0 के लिए होता है संडे, वन के लिए होगा मंडे और टू के लिए होगा ट्यूसडे। यानी कि हम कह सकते हैं कि 8 मार्च 2011 को कौन सा डे होगा? ट्यूसडे होगा। यह हमारा आंसर होगा। अब प्रोसेस आप लोगों को समझ में आया? अभी तक जो हमने सीखा था वो सभी यहाँ पर हमने इंप्लीमेंट कर दिया है, ठीक है। हम बिल्कुल आसानी से बता सकते हैं कि कौन से डेट को कौन सा डे होगा। ओके, एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन है today is Monday, after 61 days it will be, क्या होगा बताओ, क्या होगा? ये आप लोगों का होमवर्क है, ठीक है। आपको बताना है अगर आज मंडे है तो इकसठ दिन बाद कौन सा दिन होगा, ये आप लोगों का होमवर्क है। ओके, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, which year in the future will have the same calendar exactly as 2009। जो 2009 में जो Calendar है वो फ्यूचर में कौन से ईयर में एग्जैक्ट होगा? बिल्कुल, तो इसको आप लोग को करना है। बिल्कुल मैंने इसके ऊपर करवाया था क्वेश्चन, तो आप लोगों को खुद से ट्राई कर लेना है, ठीक है। खुद से ट्राई करना है सभी को, और इन, इन दोनों क्वेश्चंस के आपको आंसर करने हैं। क्वेश्चन नंबर ये वाला, ठीक है, और एक ये वाला, इन दोनों क्वेश्चंस को आपको करना है। बाकी हम Calendar के ऊपर क-, कल काफ़ी सारे क्वेश्चंस करेंगे। कल कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हम लेके आएंगे और कुछ जो अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे जो आने की संभावना होगी वो क्वेश्चंस भी हम कल वाली क्लास में लेंगे, ठीक है। तो अगर अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो तीनों पार्ट्स को अच्छे से देख लेना है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीन से चार क्वेश्चन इसके ऊपर काफ़ी बार पूछ लिए जाते हैं। ओके, तो आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.